हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। ये सीरीज़ देखिए हमने स्टार्ट कर रखी है आपके जो अपकमिंग फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उनके लिए। हरियाणा में है, एमपी में है आपका, और तमिलनाडु में भी rrb pharmacist exam की आपकी जो है एग्जामिनेशन डेट आ गई है। ओके, और सिपोई फार्मासिस्ट देख लीजिए, एम्स का भी फार्मासिस्ट का एग्ज़ाम है। तो ये सीरीज़ जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो इसमें हम pharmacology के टॉपिक वाइज एमसीक्यूज डिस्कस कर रहे हैं। आज का हमारा टॉपिक है drug affecting blood and blood formation. Okay, तो ये जो है इसके कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हम इसमें डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप आ, किसी भी फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशंस कर रहे हैं, चैनल पे नए हैं, आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोज़ होते हैं नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। क्वेश्चन है देखिए हमारा, identify the anti hyperlipidemic drug which act as bile acid sequestrant. Okay, anti hyperlipidemic जो ड्रग का क्लासिफिकेशन होता है उसके ऊपर से क्वेश्चन है। सिम्वास्टैटिन दिया है। स्टैटिन्स जो होते हैं वो H M G Co A reductase inhibitors होते हैं स्टैटिन्स। ओके, कोलेसेवेलम है, नायसिन है, क्लोफिब्रेट है। तो आपका जो बाइल एसिड सिक्वेस्ट्रेंट जो होता है उसमें आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी कोलेसेवेलम हो जाएगा। ओके, तो एक बार ये आप देखिए क्लासिफिकेशन देख लीजिए एंटी हाइपरलिपिडेमिक ड्रग्स का। तो इसमें एक तो आपके स्टैटिन्स आते हैं, H M G को रिडक्टेज इनहिबिटर्स, ठीक है। तो इसमें आपकी ड्रग्स आएंगी lovastatin, simvastatin, pravastatin, atorvastatin, rosuvastatin. Okay, bile acid sequestrant में कोलेस्टायरामिन, कोलेस्टिपोल और एक आपके ऑप्शन में कोलेसेवेलम दिया था। नेक्स्ट एक्टिवेट लिपोप्रोटीन लाइपेज, ठीक है, लिपोप्रोटीन लाइपेज को एक्टिवेट करते हैं, वो होते हैं आपके फिब्रिक एसिड डेरिवेटिव्स। तो clofibrate, gemfibrozil, bezafibrate, fenofibrate, these are fibric acid derivatives. और ये क्या करते हैं, लिपोप्रोटीन लाइपेज को एक्टिवेट कराते हैं। ओके, नेक्स्ट होता है इनिबिट लिपोलिसिस, जो लिपोलिसिस को इनिबिट करेंगे और ट्राइग्लिसराइड के सिंथेसिस को इनिबिट करते हैं, उसमें आपके निकोटिनिक एसिड आ जाएगा और अदर्स में एजिटिमाइड एंड ग्लूगो ग्लू गुगुलिपिड आ जाएगा। ओके, तो ये सब आपकी क्या है, anti hyperlipidemic drugs. Question next है, which of the molecule can produce rhabdomyolysis when co prescribed with H M G co reductase inhibitors के साथ में जिस अगर देंगे तो रैब्डोमायोलिसिस प्रोड्यूस करेगा। कौन से हैं देखिए, एमियोडायरोन दिया है, क्विनिडीन, जेमफिब्रोजिल, विरापामिल। तो ये आपका फिब्रिक एसिड डेरिवेटिव होता है जेमफिब्रोजिल। ओके, तो इसको अगर स्टैटिन्स के साथ में देते हैं तो रैब्डोमायोलिसिस प्रोड्यूस हो जाती है। ओके, तो आपका आंसर हो गया option C. Next, ferritin is coenzyme stored form of iron, non protein moiety isoenzyme. तो ferritin is stored form of iron, iron की जो स्टोर्ड फॉर्म होती है That is ferritin. Next है antidote for heparin overdose. Heparin की ओवरडोज के लिए एंटीडोट बताना है। हिपैरिन जो होता है आपका पेरेंट्रल एंटीकोएगुलेंट्स में आता है हिपैरिन, है ना। तो देखिए B A L British anti Lewisite, atropine, protamine sulphate या डाइक्यूमेरोल। तो देखिए हिपैरिन का जो ओवरडोज के लिए एंटीडोट है that is protamine sulphate. Next है ferrous sulphate is use to treat anaemia, vomiting, diarrhoea या एसिडिटी। तो इसको किसके लिए यूज करेंगे? एनीमिया को ट्रीट करने के लिए। नेक्स्ट है patient receiving warfarin develop rheumatoid arthritis. Okay, कोई पेशेंट है इसको क्या दे रहे हैं हम? ओरल एंटीकोएगुलेंट्स दे रहे हैं, जो हमारा वॉरफेरिन क्या है, ओरल एंटीकोएगुलेंट है। तो उस पेशेंट्स को क्या डेवलप हो गई? Rheumatoid arthritis. Which one of the following drug will be contraindicated? Aspirin, tolmetin, aurothioglucose या आइबुप्रोफेन। तो ये आपका हो जाएगा एस्पिरिन जो है ये एंटीप्लेटलेट ड्रग होती है। ओके, और किसी पेशेंट्स को ओरल एंटीकोएगुलेंट दे रही है तो उसमें कॉन्ट्राइंडिकेटेड हो जाएगा एस्पिरिन। जैसे GP second B third A antagonist all except, तो एंटीप्लेटलेट ड्रग जो है वहाँ से क्वेश्चन है ये। तो GP second B third A antagonist में आपकी ड्रग आती है, एब्सिक्सीमैब आती है, टीरोफिबेन आती है, एप्टीफिबाटाइड आती है, क्लोपिडोग्रल जो है इसमें नहीं आता। ठीक है, तो तीन ड्रग याद रखेंगे, एब्सिक्सीमैब, टीरोफिबेन एंड एप्टीफिबाटाइड। ओके, नेक्स्ट है vitamin K is associated with, तो विटामिन के जो होता है ब्लड की क्लोटिंग में हेल्प करता है। दो सात नौ दस क्लोटिंग फैक्टर होते हैं। ठीक है, इनके एक्टिवेशन के लिए जो होता है रिक्वायर होता है विटामिन के। ओके, तो क्या कराता है? ब्लड की क्लोटिंग कराता है। तो आपका आंसर हो गया option A blood clotting. Okay, तो विटामिन के में देखिए विटामिन के वन जो होता है ये जो होता है ये ऑब्टेन होता है प्लांट सोर्स से। ठीक है, तो के वन होता है फाइलोक्विन क्विनोन, और के के टू जो होता है ये बैक्टीरिया जो होते हैं उससे ऑब्टेन होता है, तो ये होता है मीनाक्विनोन। और के थ्री जो होता है ये सिंथेटिक होता है जिसमें मीनाडियोन आता है। ओके, और ये दो सात नौ दस क्लोटिंग फैक्टर्स के लिए एक्टिवेशन के लिए रिक्वायर होता है विटामिन के। नेक्स्ट है हाइपरलिपिडीमिया is excess of, तो हाइपरलिपिडीमिया में क्या हो जाता है? Cholesterol and triglycerides, fatty fatty acid, glycerol, ketone bodies. तो देखिए कोलेस्टेरोल और फैटी एसिड्स जो आपके जिसमें कोलेस्टेरोल्स हैं और टीजीज जो ट्राइग्लिसराइड्स होते हैं वो एक्सेस में हो जाते हैं। नेक्स्ट है इनोक्सापेरिन। पेरिन वाले जो होते हैं वो क्या होते हैं? देखिए low molecular weight heparin, unfractionated heparin, oral anticoagulant, vitamin K antagonist. Parin वाले होते हैं आपके लो मोलिकुलर वेट हिपैरिन्स में आते हैं पेरिन वाले ड्रग, जैसे enoxaparin. Okay, answer is option A. Next question है, तो ये लिखे हुए लो मोलिकुलर वेट हिपैरिन्स में enoxaparin, reviparin, nadroparin, dalteparin, bemiparin, ardeparin, fondaparinux. Next है clinical used oral anticoagulant, acenocoumarol, इनोक्सापेरिन, टिंजापेरिन, हेपेरिन। तो देखिए ओरल एंटीकोएगुलेंट में आपका एसिनोकोमेरोल आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है high the lipoprotein with the fastest electrophoretic mobility and lower lowest triglyceride content. सबसे कम ट्राइग्लिसराइड कंटेंट होता है आपका H D L high density lipoprotein में, जो जिसको क्या बोलते हैं, गुड कोलेस्ट्रॉल भी बोलते हैं ना। तो आपका आंसर हो जाएगा option B, H D L high density lipoprotein. Which of the following is are human plasma lipoprotein? कौन कौन से हैं? H D L high density of proteins है ना, low density of proteins, chylomicron या ऑल। तो ये सारे ही हैं, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। जैसे which of the following statement is true, तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो सही है? देखिए एस्प्रिन इनिबिट प्लेटलेट एग्रीगेशन, बिल्कुल सही बात है, एंटी प्लेटलेट होती है, प्लेटलेट के एग्रीगेशन को इनिबिट कराती है, and cause gastrointestinal bleeding, this may be hazardous in anticoagulated patients. ठीक है, तो अभी हमने एक क्वेश्चन देखा था, किसी पेशेंट्स में वॉरफेरिन दे रहे हैं, रिमोटेड अर्थराइटिस हो गई, तो कौन सी ड्रग कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है? तो वो एस्प्रिन इसीलिए थी क्योंकि प्लेटलेट को एग्रीगेशन को इनिबिट कराती है, गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ब्लीडिंग कराएगी, तो इसलिए एंटीकोएगुलेटेड पेशेंट्स में ये नहीं देते। Okay, high dose of salicylate have synergistic hypoprothrombinic action होता है, ये क्या करा देती है, वॉरफेरिन को प्लाज्मा जो प्रोटीन बाइंडिंग साइट है वहां से भी डिस्प्लेस करा देते हैं। Okay, next chloramphenicol, erythromycin, celecoxib, cimetidine, allopurinol, amiodarone and metronidazole, ये क्या करती है, वॉरफेरिन के मेटाबॉलिज्म को इनिबिट करा देते हैं। ओके, तो इसके ऊपर भी क्वेश्चन बनते हैं कि जैसे पूछ लेंगे कि मेट्रोनिडाजोल और वॉरफेरिन की किस टाइप की इंटरेक्शन है। ओके, तो क्या करा रही है ये ड्रग सारी, क्या करा रही है, वॉरफेरिन के मेटाबॉलिज्म को इनिबिट कराती है। ओके, तो नेक्स्ट ऑप्शन में बोथ या नन लिखा हुआ है, तो दोनों ही स्टेटमेंट आपके सही लिखे हुए हैं, आप आंसर हो जाएगा C both. Erythropoietin is produced by liver, lungs, bone marrow या किडनी। तो किडनी से प्रोड्यूस होता है इरिथ्रोपोएटिन। ओके, देखिए इरिथ्रोपोएटिन क्या है, ग्लाइकोप्रोटीन हार्मोन होता है जो प्रोड्यूस होता है पेरिट्यूबुलर सेल्स, तो किडनी किडनी की पेरिट्यूबुलर सेल्स से प्रोड्यूस होता है और ये क्या कराता है, स्टिमुलेट करता है आरबीसीज के प्रोडक्शन को स्टिमुलेट करता है इरिथ्रोपोएटिन। ट्रैनिक्सैमिक एसिड इज, तो ट्रैनिक्सैमिक एसिड क्या है, anti fibrinolytic agent, fibrinolytic agent, antiplatelet या एंटीकोएगुलेंट। तो ये होता है आपका एंटी फिब्रिनोलिटिक्स में आपका आता है ट्रैनिक्सैमिक एसिड। ओके, देखिए एंटी फिब्रिनोलिटिक्स जो होती है ये ड्रग क्या करती है, प्लाज्मिनोजन के एक्टिवेशन को इनिबिट करती है और डिसोल्यूशन का क्लोट जो क्लोट डिसोल्व होता है उसको इनिबिट कराती है। ओके, इसके एग्जाम्पल्स में आपके एप्साइलन अमीनो कैप्रोइक एसिड आता है, ट्रैनिक्सैमिक एसिड आता है और एप्रोटिनिन आते हैं। ये क्या है आपके एंटी फिब्रिनोलिटिक एजेंट्स होते हैं। जैसे थ्रोम्बोलिटिक एजेंट यूज्ड इज, तो थ्रोम्बोलिटिक कौन सा है? हिपैरिन, वॉरफेरिन, एनिस्ट्रीप्लेज, विटामिन के। तो ये एनिस्ट्रीप्लेज जो है ये आपका क्या थ्रोम्बोलिटिक एजेंट होता है। ओके, देखिए थ्रोम्बोलिटिक एजेंट्स जो होते हैं प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर होते हैं, प्लाज्मिनोजन को एक्टिवेट कराते हैं। दैट कन्वर्ट, क्या कन्वर्ट करते हैं ये? प्लाज्मिनोजन जो होता है जाइमोजन, मतलब कि इनएक्टिव प्लाज्मिनोजन जो होता है उसको क्या किस में कन्वर्ट कराते हैं? एक्टिव प्लाज्मिन में कन्वर्ट कराते हैं, ठीक है। विच डिग्रेड, तो प्लाज्मिन फर्दर क्या करता है? फिब्रिन को डिग्रेड करता है। ओके, तो ये आपके थ्रोम्बोलिटिक एजेंट्स होते हैं। देखिए all are fibrinolytics except streptokinase, urokinase, alteplase या amino epsilon amino caproic acid. तो हमने देखा था एप्साइलन अमीनो कैप्रोइक एसिड तो एंटी फिब्रिनोलिटिक्स में आता है ना, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। बाकी के तीनों जो है ये फिब्रिनोलिटिक्स में आते हैं, streptokinase, urokinase and alteplase. Okay, तो ये फिब्रिनोलिटिक्स को ही थ्रोम्बोलिटिक्स एजेंट्स बोलते हैं, तो ये प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर होते हैं। नेक्स्ट ट्रैनिक्सैमिक एसिड एक्ट एज, तो अभी मैंने आपको बताया ट्रैनिक्सैमिक एसिड एंटी फिब्रिनोलिटिक्स में आता है ना, तो देखिए हिमेटिनिक्स, एंटीकोएगुलेंट, प्लाज्मिनोजन इनिबिटर या प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर, तो ये प्लाज्मिनोजन इनिबिटर होते हैं ना। एक्टिवेटर में तो आपके आते हैं जैसे स्ट्रेप्टोकाइनेज ये हो गई, तो प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर है। ट्रैनिक्सैमिक एसिड अपोजिट है, ये प्लाज्मिनोजन इनिबिटर होता है। नेक्स्ट है ये लिखा हुआ एंटी फिब्रिनोलिटिक्स के बारे में। Next which one of the following is not a low molecular weight heparin. तो लो मॉलिक्यूलर वेट हिपैरिन्स जो है, लो मॉलिक्यूलर वेट हिपैरिन्स में हमने देखी पैरिन वाली ड्रग आती है, इनोक्सापैरिन वगैरह है ना। तो देखिए इनोक्सापैरिन, लैपिरुडीन, रैपी रैबीपैरिन, परनापैरिन, तो लैपिरुडीन जो है इसमें नहीं आएगा, बाकी तीनों जो है लो मॉलिक्यूलर वेट हिपैरिन्स हैं। नेक्स्ट है all of the following are antiplatelet agent. Antiplatelet agent के ऊपर क्वेश्चन है, तो इनमें से सारी एंटीप्लेटलेट है एक को छोड़ के acetyl salicylic acid that is aspirin antiplatelet होता है। एसिटामिनोफन जो होता है आपका paracetamol is not antiplatelet, ticlopidine भी होता है, डाइपायरिडामोल भी होता है antiplatelet. Okay, answer is option B. देखिए क्लिनिकली इंपॉर्टेंट एंटीप्लेटलेट ड्रग्स कौन कौन सी हैं? एस्प्रिन जो एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड होता है, क्लोपिडोग्रल, डाइपायरिडामोल, टिक्लोपिडीन और एब्सिक्सिमैब, ठीक है, जो हमने देखे थे GP second B third A antagonist में देखे थे ना, एब्सिक्सिमैब वो है। नेक्स्ट है specific antidote for warfarin sodium. Warfarin जो है उसका एंटीडोट कौन सा होता है? मिनाडियोन, प्रोटामिन, विटामिन के वन या नन ऑफ दीज, ठीक है। तो विटामिन के होता है, विटामिन के वन जो होता है क्या है, वॉरफेरिन का जो है एंटीडोट होता है। ओके, और हिपैरिन का हमने देखा था protamine sulphate. Okay, constituent of cholesterol term as bad cholesterol. देखिए जो बैड कोलेस्ट्रॉल जो होता है वो होता है आपका एच जो बैड कोलेस्ट्रॉल होता है, सॉरी बैड कोलेस्ट्रॉल जो होता है वो क्या होता है, L D L, low density lipoprotein. और जो गुड कोलेस्ट्रॉल होता है that is H D L, high density lipoprotein. अब आपसे कुछ भी पूछे आपको याद रखना है, जो गुड कोलेस्ट्रॉल है वो तो एच डी एल है, high density lipoprotein, bad cholesterol है वो एल डी एल है, लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन। ओके, तो इसका आंसर कर लिया आप लोगों ने, है ना। इसका आंसर क्या हो गया आपका, ऑप्शन बी हो गया एल डी एल। नेक्स्ट है fibrinolytics is not used in, तो फिब्रिनोलिटिक्स को किसमें यूज नहीं करते, acute myocardial infarction, deep vein thrombosis, stroke या hypertensive crisis. Answer is option D, hypertensive crisis में यूज नहीं करते। बाकी एक्यूट एम आई जो है उसमें यूज करेंगे, डीप वेन थ्रोम्बोसिस एंड स्ट्रोक में यूज करेंगे। नेक्स्ट है in blood clotting, blood clotting जो होता है उसमें फाइनली क्या होता है, देखिए thrombin is converted into prothrombin, fibrin is converted into fibrinogen, fibrinogen is converted into fibrin, prothrombin is converted into fibrin. तो ब्लड क्लोटिंग में फाइनली फिब्रिनोजन जो होता है वो कन्वर्ट होता है फिब्रिन में। Answer is option C. Okay, देखिए प्रोथ्रोम्बिन जो होता है इनएक्टिव फॉर्म होता है थ्रोम्बिन का, जो प्लाज्मा में प्रेजेंट होता है। थ्रोम्बोकाइनेज क्या करता है, प्रोथ्रोम्बिन को कन्वर्ट कराता है किसमें, थ्रोम्बिन में। फिर थ्रोम्बिन बाद में क्या करता है, फिब्रिनोजन से फिब्रिन की कन्वर्जन कराता है। ओके, नेक्स्ट चाइलोमाइक्रोन आर फॉर्म्ड, तो ये कहाँ पर बनते हैं, तो these are formed in small intestine. Answer is option A. Next iron is a component of, तो आयरन किसका कंपोनेंट होता है, देखिए iron is a component of haemoglobin. Okay, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। जैसे पेरेंटल एंटीकोएगुलेंट ड्रग पूछा आप लोगों से, पेनिसिलिन, फेनिडायोन, वॉरफेरिन या हिपैरिन। तो हिपैरिन जो है वो आपका पेरेंटल एंटीकोएगुलेंट होता है। नेक्स्ट है 45 year old patient develop severe thrombocytopenia due to unfractionated heparin, so the best alternative anticoagulant will be, okay, lepirudin, abciximab, urokinase, plasminogen. तो इसको क्या देंगे, लेपिरुडिन देंगे, option A. Next vitamin B twelve and folic acid are used in the treatment of megaloblastic anaemia, anaemia sickle cell anaemia या एप्लास्टिक एनीमिया। तो इसको यूज करेंगे किसमें, मेगेलोब्लास्टिक एनीमिया में, ऑप्शन ए। इसे oral iron preparation use hematinic, देखिए ferrous sulphate, ferrous gluconate, ferrous fumarate या तो तीनों ही ये है ओरल आयरन प्रेपरेशन दी हुई है, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following is correct about vitamin K के बारे में कौन सा करेक्ट लिखा हुआ है। विटामिन के क्या है, फैट सोल्यूबल विटामिन होता है, तो हमें पता है विटामिन ए डी ई के जो है फैट सोल्यूबल होते हैं, और विटामिन बी और सी क्या होता है, वाटर सोल्यूबल होते हैं। ओके, तो इस टाइप के बेसिक क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में बनते हैं। ओके, तो बिल्कुल सही बात है, विटामिन के क्या है, फैट सोल्यूबल विटामिन है। Vitamin K help in blood coagulation बिल्कुल करता है, ब्लड की कोएगुलेशन में, ब्लड की क्लोटिंग में हेल्प करता है। दो सात नौ दस क्लोटिंग फैक्टर्स के एक्टिवेशन के लिए रिक्वायर्ड होता है, दोनों बातें सही लिखी हुई है। Answer is both of the above. Okay, next question है oral anticoagulant act by antagonising the action of, तो ओरल एंटीकोएगुलेंट्स में जैसे आपका वॉरफेरिन आ गया, ठीक है, तो ये कैसे काम करता है, किसको एंटागनाइज करेगा? देखिए कैल्शियम आयन, प्रोथ्रोम्बिन, फिब्रिनोजन और विटामिन के, तो विटामिन के को एंटागनाइज करता है। ओके, नेक्स्ट है about seventy percent of your body's iron is found in the red blood cells of your blood haemoglobin. Haemoglobin किसका कंपोनेंट है? बिल्कुल सिंपल है, देखिए डब्ल्यूबीसी, आरबीसी, न्यूट्रोफिल्स और प्लेटलेट्स, तो ये आपका आरबीसी हो जाएगा। Next question, ezetimibe reduce cholesterol level by, तो अभी आपने जो एंटी हाइपरलिपिडेमिक ड्रग्स पढ़ी थी उसमें आपने एजिटीमाइब भी पढ़ा था, तो ये कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कैसे कम करता है? देखिए इनिबिट एच एम जी को रिडक्टेज, तो रिडक्टेज को तो स्टैटिन इनिबिट करते हैं ना, ब्लॉकिंग और इनिबिटिंग इंटेस्टिनल एब्जॉर्प्शन ऑफ कोलेस्ट्रॉल या remove cholesterol from blood and stored in adipose tissue और इंड्यूसिंग लिपोप्रोटीन लाइपेज। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ब्लॉक करता है या इनिबिट करता है इंटेस्टिनल एब्जॉर्प्शन जो है ना कोलेस्ट्रॉल का, उसको कम करा देता है ये। Okay, next which of the following drug inhibit H M G CoA reductase को इनिबिट करेंगे, कौन सी? आपको पता ही है स्टैटिन्स होते हैं। देखिए लोवास्टैटिन आपको ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन बी हो जाएगा lovastatin is H M G CoA reductase inhibitor. देखिए स्टैटिन्स जो होता है कॉम्पिटिटिवली इनिबिट करते हैं conversion of three hydroxy three methyl glutaryl coenzyme A to mevalonate. देखिए जो एच एम जी कोए से क्या बनता है? मिवेलोनेट बनता है, ठीक है। और यहाँ पे जो एंजाइम होता है वो होता है एच एम जी कोए रिडक्टेज। तो स्टैटिन्स जो है इस एंजाइम को इनिबिट करा देंगे और ये जो प्रोसेस जो है, ये स्टेप जो है, ये कोलेस्टेरोल की सिंथेसिस में रेट लिमिटिंग स्टेप होता है। ये जो एच एम जी कोएंजाइम ए से मिवेलोनेट बनता है, रेट लिमिटिंग स्टेप होता है कोलेस्टेरोल की सिंथेसिस में। तो जो स्टैटिन्स होते हैं वो इसी एंजाइम पे जो, इसी स्टेप पे जो एंजाइम काम कर रहा है उसको इनिबिट करा देंगे, तो स्टेप ही नहीं हो पाएगा, है ना, तो कोलेस्ट्रॉल की सिंथेसिस भी नहीं होगी। तो ये यही लिखा हुआ है इसमें, कॉम्पिटिटिवली इनिबिट करता है conversion of three hydroxy three methyl glutaryl coenzyme A, जो एच एम जी कोए है इसकी फुल फॉर्म है एच से hydroxy three hydroxy three methyl glutaryl coenzyme A, इससे मिवेलोनेट बनता है। रेट लिमिटिंग स्टेप होता है कोलेस्ट्रॉल के सिंथेसिस में by the enzyme H M G CoA reductase. Okay, तो स्टैटिन से इसी को ही इनिबिट कर देते हैं एच एम जी कोए रिडक्टेज को। Okay, which one of the following is a pro drug, तो कौन सा प्रो ड्रग है? एटोरवास्टैटिन। तो देखिए याद रखना एटोरवास्टैटिन की क्या एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है। एटोरवास्टैटिन ए से एटोरवास्टैटिन, ए से एंटीऑक्सीडेंट। सिम्वास्टैटिन, रोसुवास्टैटिन, फ्लूवास्टैटिन। तो simvastatin is pro drug. Okay, next question है which of the following is not an oral anticoagulant, नहीं है, सिंपल एंटीकोएगुलेंट के क्लासिफिकेशन से है। ओरल में कौन सा नहीं आता? वॉरफेरिन आता है, बिल्कुल आता है ओरल एंटीकोएगुलेंट में, हिपैरिन नहीं आता, आंसर इज ऑप्शन बी। बाकी फेनिनडायोन, एनिसिनडायोन ये इन ये भी आते हैं ओरल एंटीकोएगुलेंट्स में। नेक्स्ट है formation of RBC from bone marrow से जो आरबीसी बनती है इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? इरिथ्रोपोइसिस, कोएगुलेशन, डाइजेशन या एलिमिनेशन। बिल्कुल सिंपल है, erythropoiesis the formation of RBC from the bone marrow. Next है which of the following statement is not true regarding gemfibrozil, जो आपका क्या है फिब्रिक एसिड डेरिवेटिव्स में आता है ना।
कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है? देखिए it is an agonist at P P A R F alpha nuclear receptors का एगोनिस्ट होता है। It markedly reduce circulating V L D and TGs को ये क्या करता है, कम कराता है। It decrease synthesis of lipoprotein lipase के सिंथेसिस को कम नहीं कराता, ये इंड्यूस कराता है लिपोप्रोटीन लाइपेज को। ओके, तो ये थ्री ही गलत लिखा हुआ है, बाकी with statin it increase the chance of myopathy. तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, option three, it decrease the synthesis of lipoprotein lipase. Next है हीमोग्लोबिन इज, तो हीमोग्लोबिन क्या है, एक टाइप का प्रोटीन होता है। Answer is option D. Next alteplase, तो एल्टीप्लेज जो है ये आपका रिकम्बिनेंट टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर होता है। ओके, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। फॉलोइंग ड्रग स्टिमुलेट इरिथ्रोजेनेसिस को स्टिमुलेट करेंगी, आयरन डेक्स्ट्रन करेगा, विटामिन बी ट्वेल्व करेगा, फोलिक एसिड भी करेगा, बट मिथोट्रिक्सेट जो है इरिथ्रोजेनेसिस को स्टिमुलेट नहीं करेगी। Answer is option C. Intravenous iron preparation आपसे पूछा कौन सा iron sulphate, fumarate, ferric ammonium citrate या आयरन डेक्स्ट्रीन। आयरन डेक्स्ट्रीन जो होता है इंट्रावीनस आयरन प्रेपरेशन होता है। Which one of the following is sialoglycoprotein कौन सा है, हिपैरिन, एड्रेनालिन, इरिथ्रोपोइटिन या सीरोटोनिन। ये आपका इरिथ्रोपोइटिन की बात हो रही है। Okay, answer is option C. Which of the following is anticoagulant, तो इनमें से एंटीकोएगुलेंट कौन सा है, propranolol is beta blocker, fentanyl जो है दिया हुआ है, हिपैरिन, स्ट्रेप्टोकाइनेज। तो जो एंटीकोएगुलेंट है वो आपका हिपैरिन है, that is parenteral anticoagulant. Drug used as an oral anticoagulant, देखिए हिपैरिन पेरेंटल है, डेल्टीपेरिन, डाइक्यूमेरोल या इनोक्सापेरिन। तो ये आपका डाइक्यूमेरोल दिया है जो ओरल एंटीकोएगुलेंट्स में आएगा। Answer is option C. तो एक बार एंटीकोएगुलेंट्स का क्लासिफिकेशन देखिए, पेरेंटल जो एंटीकोएगुलेंट्स होते हैं उसमें heparin, low molecular weight heparin आते हैं, हिपैरिनोइड्स में हिपैरिन सल्फेट, डानापेरोइड्स, लेपिरुडिन, एनक्रोड आता है। ओरल एंटीकोएगुलेंट्स में कोमेरिन डेरिवेटिव आते हैं जिसमें आपका bis hydroxy coumarin dicumarol, warfarin आता है, एसिनोकोमेरोल, निकोमेलोन और इथी, इथाइल बिस्कोमासिटेट। ये आपके ओरल एंटीकोएगुलेंट्स की बात हो रही है। इंडेनडायोन्स में फेनिन, फेनिनडायोन आ जाएगा। Okay, next which of the following does not inhibit platelet के एग्रीगेशन को इनहिबिट नहीं करता, एस्प्रिन करता है, सल्फिन पायराजोन भी करेगा। देखिए सल्फिन पायराजोन जो होती है कौन सी क्लास की ड्रग है, यूरिकोस यूरिक ड्रग में आता है। यूरिकोस यूरिक ड्रग कहाँ पढ़ते हैं अपन, जो अपन गाउट की ड्रग पढ़ते हैं, गाउट में जो आप क्रोनिक गाउट की ड्रग पढ़ते हैं ना, क्रोनिक गाउट में एक तो होती है आपकी यूरिकोस यूरिक ड्रग होती है और एक होता है सिंथेसिस इनहिबिटर। तो सिंथेसिस को जो इनहिबिट करता है, मतलब कि यूरिक एसिड की सिंथेसिस को इनहिबिट कर देगा, उसमें तो आपका एलोप्यूरिनोल आता है, ठीक है, जो फर्स्ट चॉइस ड्रग होती है किसके लिए, क्रोनिक गाउट के लिए एलोप्यूरिनोल। तो ये क्या करता है, यूरिक एसिड के सिंथेसिस को इनहिबिट करता है। एक होता है यूरिकोस यूरिक ड्रग, ये क्या करते हैं, यूरिक एसिड का जो एक्सक्रीशन होता है ना उसको यूरिन में, मतलब कि यूरिक एसिड को एक्सक्रीट आउट करा देती है यूरिकोस यूरिक ड्रग, जिसमें आपका सल्फिन पायराजोन आता है और एक प्रोबेनासिड आता है। ओके, याद आ गया ये गाउट के ड्रग के बारे में। और एक एक्यूट गाउट के लिए आपको पता है कोल्चिसिन, एनसेड्स और ये आपके कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स यूज करते हैं। ओके, तो ये यहाँ से ये सल्फिन पायराजोन है। तो सल्फिन पायराजोन यूरिकोस यूरिक भी होता है, साथ में जो है ये ये प्लेटलेट के एग्रीगेशन को भी इनिबिट कराता है। ओके, तो ये तो आपका हो जाएगा कि ये प्लेटलेट के एग्रीगेशन को इनिबिट करता है। बाकी आपका हो जाएगा आंसर इसका हो जाएगा बेंजोइक एसिड हो जाएगा, ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है which of the following statement is true. दो देखिए कौन सी सही बात लिखी हुई है। स्ट्रेप्टोकाइनेज प्रिपेयर्ड होता है कहाँ से, type C beta haemolytic streptococci. Urokinase isolate होता है ह्यूमन यूरिन और obtained from cultured human kidney cells. Alteplase जो रिकम्बिनेंट टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर है produce from recombinant DNA technology all. तो सारी बातें सही है, answer is option D. Next है all of the following are anti platelet drug except. तो हमने देख ही लिया कौन कौन सी एंटी प्लेटलेट ड्रग है। एस्टा ये एस्प्रिन आती है, टिक्लोपिडिन आती है, डाईपायरिडामोल आता है, ये आप आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ओके, क्वेश्चन जिसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे। Simvastatin is used in hypertension, congestive cardiac failure, atherosclerosis या मायोकार्डियल इन्फार्क्शन। ओके, तो इसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.